नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं आरती आप सबका arti education world में स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपकी कक्षा नौ की विषय हिंदी की कार्यपत्रक नंबर इकहत्तर पढ़ेंगे, जिसकी तिथि है तेईस दिसंबर 2020। प्यारे बच्चों, जो आज की आपकी कार्यपत्रक नंबर इकहत्तर आई है हिंदी की, इसमें हमें पढ़ना है सवैया। और सवैया किसके द्वारा रचित है? कवि रसखान जी के द्वारा रचित है, और जिसकी हम करने वाले हैं पुनरावर्ती, क्योंकि हम इसे बहुत अच्छे से पहले भी पढ़ चुके हैं। चलो एक बार और रिवीजन कर लेते हैं और उसके बाद इसको पढ़कर हमें करने हैं कुछ आसान से, बेहद ही आसान से प्रश्नों के उत्तर। तो चलिए देख लेते हैं। प्रस्तुत सवैये में रसखान जी ने गोपियों का श्री कृष्ण के प्रति प्रेम व्यक्त किया है, क्योंकि गोपियां श्री कृष्ण के प्रेम में हैं और वो उनके प्रेम में पढ़कर कुछ भी कर गुजरने को तैयार हैं। तो इसमें गोपियां श्री कृष्ण की प्रत्येक वस्तु से बहुत प्यार करती हैं, तो वो अपने इसी प्रेम को दर्शा रही हैं। वो कहती हैं, मोर पंखा सिर ऊपर रखियो, गुंज की माल गरे पहरूंगी। वो ये बोलती हैं कि जैसे मोर पंख लगाते हैं श्री कृष्णा अपने मुकुट में, उसी तरीके से हम भी अपने सिर के ऊपर मोर पंख को लगाएंगे, धारण करेंगे। गुंज की माला गरे पहनूंगी, और जैसे पहरोगी, जैसे कि कुंज की माला पहनते हैं श्री कृष्ण, उनकी तरह ही वो कुंज की माला भी अपने गरे यानी कि गले में पहनने को तैयार है। ओढ़ी पीताम्बर ले लकुटी बन गोधिन ग्वारिन संग फिरूंगी। और वो ये बोलती हैं गोपियां आगे कि हम जो पीताम्बर यानी कि पीला वस्त्र पहनकर जो श्री कृष्ण जी वन वन गोधन के साथ यानी कि गायों के साथ, ग्वालों के साथ जो घूमते हैं, इसी तरीके से मैं भी उनके संग संग फिरने को तैयार हूँ। वे सारी गोपियाँ ऐसा करने को तैयार हैं श्री कृष्ण जी के लिए। भाव तो वो ही मेरो रसखानी, सो तेरे कही सब स्वांग करूंगी। और आगे बोलती हैं गोपियाँ कि वो मुझे इतने भाते हैं, इतने अच्छे लगते हैं, वो ही मतलब वह श्री कृष्ण मेरे रसखानी सो तेरे सब स्वांग करूंगी, इसलिए मैं उन श्री कृष्ण के लिए सभी नाटक करने, सभी स्वांग करने, सभी अपना रूप बदलने को बिल्कुल तैयार हूँ। या मुरली मुरलीधर की अधरान धरी अधरान धरूंगी। लेकिन आगे गोपियां कहती हैं कि लेकिन जो मुरली को होठों से लगाए फिरते हैं ना श्री कृष्ण, अधरान यानी कि होठों से, जो होठों से लगा के फिरते हैं, मैं उसको बिल्कुल अपने होठों से नहीं लगाऊंगी, उसको मैं बिल्कुल नहीं लूँगी। क्यों बोल रही हैं ऐसा? क्योंकि वो मुरली को अपनी सोतन समझती हैं, अपनी सोत के रूप में बताती हैं कि उनको तो मुरली को तो, बांसुरी को तो श्री कृष्ण जी पूरे दिन अपने होठों से लगा के घूमते हैं और इस वजह से वो हमसे दूर हो गए हैं। तो वो इसलिए बोलती है कि हम मुरली को अपने होठों से बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे। ठीक है, तो ये हो गया हमारा सवैया। अब कर लेते हैं इसके प्रश्न उत्तर। तो पहला प्रश्न दिया गया है बच्चों, इसमें आपकी जो worksheet है ना, इसमें आसान से चार क्वेश्चन दिए गए हैं, जिन क्वेश्चन के हम उत्तर करेंगे और हो जाएगी हमारी worksheet. पहला प्रश्न है जो आपकी worksheet में बच्चों वो है, प्रस्तुत पद्यांश के अनुसार गोपियां क्या-क्या धारण करने को तैयार हैं। तो हमें पता ही है प्रस्तुत पद्यांश के अनुसार गोपियां अपने सिर पर कृष्ण की तरह मोरपंख से बना मुकुट धारण करने को तैयार हैं, है ना। गले में कुंज की माला धारण करने को तैयार है, श्री कृष्ण के समान पीले वस्त्र धारण करने और हाथों में लाठी लेकर ग्वालों संग गाय चराने के लिए तैयार हैं। तो ये हो लिख देंगे हम प्रश्न नंबर एक का उत्तर एकदम सही सही। अब करते हैं प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो में पूछा है कि गोपी मुरली को अपने होठों पर क्यों नहीं रखना चाहती, तो इसका उत्तर हम इस तरीके से दे देंगे। गोपियां मुरली को अपने होठों पर इसलिए नहीं रखना चाहती क्योंकि वह उसको अपनी सौतन समझती हैं और श्री कृष्ण को अपने से दूर करने का कारण भी गोपियां मुरली को समझती हैं, तो इसलिए वो नहीं धारण करना चाहती। तो ये हो गया आपके प्रश्न नंबर दो का उत्तर। ठीक है, अब आ जाते हैं प्रश्न नंबर तीन की तरफ, और ये तो बेहद ही आसान है। किस, जिस पंक्ति में कवि रसखान जी का नाम आया है उस पंक्ति को लिखिए। तो लिख दी हमने, भाव तो वो ही मेरी रसखानी सो तेरे सब सा, सब स्वांग करूंगी। तो ये रसखान जी का यहाँ पे नाम आया है, तो ये लिख दिया हमने इसका उत्तर। ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर तीन। अब प्रश्न नंबर चार जो इसमें पूछा है, इस सवैये को पढ़कर आपको निम्नलिखित शब्दों के अर्थ जो समझ आए उन अर्थों को लिखिए। तो मोर पंख हमें समझ आया, मोर पखा का मतलब मोर पंख, राखियों का मतलब धारण करना, गुंज का मतलब कुंज, गरे का मतलब गले, गले से है, पहरोगी मतलब धारण करना या पहनना, पीतम्बर पीले वस्त्र को बोला गया है और गोधन गाय को बोला गया है। ठीक है, और आपका ग्वारिन ग्वालों को बोला गया है, भाव तो मन को भाना, अच्छा लगना, वो ही यानी कि वह श्री कृष्ण के लिए आया है। स्वांग नाटक करना, मुरलीधर, मुरलीधर कौन है? वो है श्री कृष्ण जो मुरली को रखते हैं अपने पास। अधरा यानी कि होठ और धरोगी यानी कि धारण करना, लकटी यानी कि लाठी और मुरली हो गई बांसुरी। तो ये हो गई आज की आपकी आसान सी worksheet Hindi की। आशा करती हूँ कि वीडियो आपके लिए बहुत ही मददगार रही, रही होगी। और बच्चों अगर आपको मददगार रही है तो आपको चार काम जरूर करने हैं, लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना है। बच्चों सब्सक्राइब करने से कुछ नहीं जाता, आपको नोटिफिकेशन बेल के साथ सब्सक्राइब करा करो जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, और अपने सारे दोस्तों को भी शेयर करो करो my dear students. चलिए बच्चों, thank you.